आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि इन लक्षणों के कारण ही आपकी किस्मत के ताले खुल सक जाते हैं। तो बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए चलते हैं।
जीवन में इन घटनाओं के होने से खुल जाता है बंद किस्मत का ताला।
जो आप और उपासना पद्धति के अनुसार चलते हैं, भले वृंदावन के पास है, लेकिन वृंदावन ही होगी।
प्राकृतिक रूप से हमारे आसपास या जीवन में कुछ ऐसी घटनाएँ होती रहती हैं,
पर जो वृंदावन वास
जो हमें भविष्य में शुभ फल मिलने का संकेत देती है।
धन्य, मानो प्राप्त करना
हमारे आसपास कुछ ऐसी खूबसूरत घटनाएँ होती हैं,
वृंदावन मिल गया।
जो हमारे आने वाले सुनहरे भविष्य के बारे में बताती हैं। शगुन शास्त्र में इन घटनाओं का होना अच्छा शगुन कहा जाता है।
शरीर जब तक चेतना में
वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि जीवन में कौन सी घटनाएँ होने से पहले ही पता चल जाता है कि भविष्य में हमें कौन से शुभ फलों की प्राप्ति होती है।
किसी विपरीत आप अगर अपनी निष्ठा में बने रहेंगे तो सब
लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें।
देखा है कई में। अब उनको जाना ही दूसरों कोई बात नहीं।
तो चलिए जानते हैं कि जीवन में कौन सी घटनाएँ होने से सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है।
अब हम मृत्यु का ले रहे अब हम नहीं जाते।
नंबर एक, कान में खुजली होना।
स्थान
अगर आपके कान में खुजली हो रही है तो समझ लीजिए कि कोई आपके बारे में बातें कर रहा है।
नहीं जहाँ अब हमें मरना है।
अगर आपके बाएँ कान में खुजली हो तो समझे कि आपके बारे में अच्छी बातें की जा रही हैं, और यदि आपके दाएँ कान में खुजली हो तो समझ लीजिए कि कहीं कोई आपकी बुराई कर रहा है।
अपने आप अपने आप ये जो हमारी सर्वसमर्थ है, हमें घबराना इस शरीर के आ गई।
नंबर दो, उल्टे कपड़े पहन लेना। अगर कभी आप कपड़े पहन रहे हो और यदि गलती से उल्टे कपड़े पहन ले तो आपको खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि आपको जल्द ही कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है।
इसी बात के लिए हम हुए शरीर छोड़ें
साथ ही अचानक से आपको कहीं से धन प्राप्त होने वाला है।
चरण रज में और हमारा
इसका अर्थ है कि अब आपका भाग्य चमकने वाला है।
धैर्य रखना पड़ेगा। इसमें बहुत धैर्य की, बड़ी विचलता,
नंबर तीन, पक्षी का आपके ऊपर बीट करना।
बड़ी विचलता।
अगर पक्षी आपके ऊपर बीट कर देता है तो आपको खुश हो जाना चाहिए।
मुझे मरना नहीं नहीं चाहिए।
किसी पक्षी का आपके ऊपर बीट करना किस्मत वाले को ही नसीब होता है।
अब कलंक
इससे पता चलता है कि जल्द ही आपको किसी काम में बड़ी सफलता मिलने वाली है और जल्द ही आपका भाग्य बदलने वाला है।
ये उन्हीं के बल के स्वामी उनके अधीन है, हमें
नंबर चार, नववर वधू का दिखाई देना।
जब हम ये देख लेते हैं,
अगर आपको मार्ग में या कहीं पर भी अगर सोलह श्रृंगार किया कोई नई नवेली दुल्हन नजर आ जाए तो समझ जाइए कि आपको किसी बड़ी समस्या से छुटकारा मिलने वाला है
सुविधा पिछले कर्म
और आपके जो भी कार्य रुके हुए हैं
करना चाहिए।
नहीं
वह भी जल्द ही पूरे होने वाले हैं, साथ ही आपको किसी बड़े काम में सफलता मिलने वाली है।
अगला मार्ग का पथिक अगला कदम नहीं बढ़ा सकता, चाहे
नंबर पाँच, मधुर ध्वनियों का सुनाई पड़ना।
निष्ठा निष्ठा होती है।
सुबह अगर आपको मंदिर से घंटियाँ, शंकर या भजन कीर्तन की ध्वनि सुनाई देना भी एक अच्छा शगुन माना जाता है।
किसी शरीर छूटना हमको बाहर जाना पड़े।
इससे यह पता चलता है कि भगवान आपसे खुश है और आपके ऊपर उनके बीच आसमान में चमकते हुए सूरज का दिखाई देना शीघ्र ही मालामाल होने की निशानी है।
बाहर के श्वास बचने नहीं लगा। संग भुगते गो जहाँ जाए गो
इसका मतलब यह है कि आपको जल्द ही नौकरी मिलने वाली है और जो आपके रुके हुए कार्य है,
धाम तजत धीरज प्राणी वृंदावन परिहरे प्रिया प्रीतम रहे।
वह भी पूरे होने वाले हैं।
समय हम तड़प रहे होंगे तो हमारे स्वामी मुस्कुरा रहे होंगे क्या?
नंबर छः, घर का मुख्य द्वार।
वो दूर बैठे रहेंगे क्या?
घर का मुख्य द्वार पश्चिम दिशा में बना हो तो घर में धन खर्च बढ़ता है।
हमारे मान आ जाएँगे, फिर दुख किसको होगा?
घर के पश्चिम दिशा का वास्तु दोष खत्म करने के लिए घर की पश्चिमी दीवार पर वरुण यंत्र लगाना चाहिए।
अंत प्रिया रंग रंग कभी विचलित मत होइए कि कोई हमारा
इस दिशा में अशोक का वृक्ष लगाने से भी वास्तु दोष दूर होता है।
कोई नहीं रहेगा, वही हमारे हैं, वही वही हमारे रहेंगे।
नंबर सात, टूटा हुआ तारा देखना।
हम
हमारे समाज की धारणाओं में टूटा हुआ तारा देखना बहुत ही शुभ माना जाता है।
बार बार कि ये विश्वास से ही आपका नहीं तो पैर मारना बंद नहीं होगा।
अगर आपको ऐसा दिखे तो आप कोई एक विश मांग सकते हैं।
और हाथ पैर मारना
माना जाता है कि यह विश्व तीस दिन के अंदर पूरी होती है।
हाथ पैर मारना बंद कर दो, ही खत्म हो जाएगी। ये ऐसा मार
अगर आप बीमार हैं तो जल्द ही ठीक होने लगेंगे या फिर अगर आपका भाग्य आपसे रूठा है
विश्वास हो गई। तो पुनीत शरीर भी पवित्र
तो यह फिर से सौभाग्य में बदल जाएगा और आपको हर काम में सफलता हासिल होगी, साथ ही घर में भी सुख शांति बनी रहेगी।
जिसकी सूची बाहर और भीतर दोनों जगह से पावन हो जाता है।
नंबर आठ, शुभ अवसर पर होगा।
जिभ्या पे नाम चल।
ऐसा यदि किसी त्योहार या अन्य किसी शुभ तिथि पर कोई आकर आपको उपहार दे तो इससे पता चलता है कि माँ लक्ष्मी जी आप पर मेहरबान है और आने वाले वक्त में आपका भंडार भरने वाले हैं।
सोई कुलवंता। नाम जप रहा है राधा राधा राधा, ओ बत्सुपत्रो गरी आगे वर्धते नाम तुभ्यम। वो पद में सबसे श्रेष्ठ है, जिसकी जिह्वा पे नाम चल रहा है।
कई बार कुछ लोग दीपावली के अवसर पर आपको चांदी का उपहार देते हैं।
सोई कुलवंता जाको
यह माँ लक्ष्मी के आगमन का संकेत माना जाता है, जिससे पूरे घर में सुख शांति का माहौल बना रहता है।
रात दिन हो रहा राधा नाम मिलता है, कहीं नाम जाए
नंबर नौ, रास्ते में मिल जाएगा। यदि आप किसी महत्वपूर्ण कार्य से घर से बाहर जा रहे हैं और रास्ते में आपको गौ माता मिल जाए तो यह आपके काम की पूर्णता का संकेत देती है।
धन्य हो राधा नाम की चिंता है कहीं मेरा ये परम राधा नाम आधार हो जाए।
आप मान सकते हैं कि सौभाग्य आपके दरवाजे पर दस्तक दे चुका है
तीरथ व्रत
और अब आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है या फिर गौ माता अगर भवन के द्वार पर आकर जोर जोर से रामबाई तो निश्चय ही घर के सुख में वृद्धि होती है। गाय का खेत या गार्डन में आकर चलना भी लक्ष्मी प्राप्ति का सूचक माना जाता है।
दस घर में चमगादड़ का घोंसला बनाना।
कलिकाल है, अलग अलग
यदि आपके घर में कभी चमगादड़ घोंसला बना ले तो यह बहुत ही शक्तिशाली सौभाग्य सूचक माना जाता है।
कलयुग केवल नाम नर उतर ही पारा।
चीनी वस्तु में चमगादड़ को ध्यान और संपन्नता का सूचक माना जाता है।
कह रही कि योग जब वैसे भी जितनी भी यज्ञ यज्ञों में भगवान ने
अगर आपके घर में ऐसा होता है तो समझ लीजिए आपके व्यापार में भारी मुनाफा होने वाला है, या फिर आपको कहीं से अटका हुआ रुपया मिलने वाला है।
जप यज्ञ में ज्ञानाम जप यज्ञोष्मी राधा
साथ ही आपको किसी बड़े काम में सफलता हासिल होने वाली है।
बहुत बड़ी यज्ञ है। पर इसमें तुम्हारी प्रारंभ में
नंबर ग्यारह पक्षी। ऐसा पक्षियों को शांति, स्वाद और ऐश्वर्या का प्रतीक माना जाता है।
ये तो सबसे श्रेष्ठ यज्ञ बताई गई।
यदि चिड़िया अपना अपशिष्ट गिरते हुए आपके सर के ऊपर से गुजर जाए या फिर आपकी बालकोनी में आकर चहचहाने लगे और रोजाना आपके घर में आकर दाना पानी चुगने लगे तो यह सब अच्छी चीजों की शुरुआत मानी जाती है।
यज्ञानाम जप यज्ञोष्मी, ये आगे चलकर बिस्तर मिलती हो जाएगी, तब आप वो बुलाना नहीं, जलना आप खुद जान जाएँगे सब
इसका अंदाजा यह भी होता है कि जल्द ही आपको कोई शुभ अवसर मिलने वाला है या फिर आपकी जॉब लगने वाली है।
सब क्योंकि जोग जप
नंबर बारह सांप देखने को मिले आपको।
आप जहाँ
कभी रास्ते में सांप देखने को मिल जाए या फिर आपके घर में कहीं से सांप निकल आए तो माना जाता है
जो भी है, राधा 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 राधा, आप सबसे बड़े तीर्थ में अवगाहन कर रहे हैं,
कि आपके जीवन में कुछ महत्वपूर्ण होने वाला है। माना जाता है कि दिखने वाला सांप जितना अधिक जहरीला होता है, लेकिन आपका भाग्य उतना ही अधिक चमकेगी।
लेकिन आपके अंदर ये नहीं होना जब जब तीर्थ अवगाहन करने की नहीं, नाम चल रहा है परम तीर्थ में, परम, और नाम का तुम्हारे
नंबर तेरह श्रीफल। जब भी कभी आपको सुबह उठते ही श्रीफल यानी नारियल के दर्शन हो तो समझ लीजिए कि आपको जल्द ही कोई अच्छी खबर मिलने वाली है
नाम भी जाओ अभिमान और वहां से किया, ऐसा किया, वैसा किया,
और आपका भाग्य जल्द ही चमकने वाला है।
पावनता चाहिए,
नंबर चौदह ट्रेवल के दौरान शाम को कुत्ता या बंदर का दिखाना।
लग जाए।
जब कभी ट्रैवल करते समय आपको दाएं तरफ सांप, कुत्ते या बंदर दिखे तो समझे लेकिन जल्दी आपके पास धन के आने का संकेत दे रहे हैं।
इतना फल योग में, यज्ञ में, तीर्थ में, व्रत में, बड़े बड़े वो नाम की बराबरी
नंबर पंद्रह तितली का उड़कर आपके पास आना।
है, सोलहवें अंश के बराबर भी नहीं है जो नाम जापक को लाभ मिले।
अगर आपके घर कोई तितली उड़ती हुई आए तो यह भी अपने साथ अच्छी चीज लाती है।
नाम बिना और
अगर तितली के पंख रंगीन हो तो समझ लीजिए कि आपको अपनी लव लाइफ से संबंधित कोई अच्छी खबर मिलने वाली है।
अगर नाम नहीं तो फिर चाल है, सूक्ष्म तत्व
और यह तितली यदि काली हो तो समझ ले कि आपका कैरियर या बिजनेस से संबंधित कोई शुभ समाचार मिलने वाला है।
आध्यात्मिकता इसमें बाहरी कोई दिखावा, बाहरी
वही तितली को पकड़ने या फिर मरने का प्रयास नहीं करना चाहिए।
ऐसा नहीं, ये अंदर है
इससे आपको शुभ परिणाम की जगह है अशुभ परिणाम का सामना करना पड़ सकता है।
उसको
नंबर सोलह कोयल का चहचहाना।
वृत्ति को जिससे हम उस परम जाए, उससे हमें प्रेम हो जाए, वो अध्यात्म बड़ा
घर की छत या मुंडेर पर अगर कोई कोयल या सिसडेड चिड़िया चहचहाए तो समझ ले कि आर्थिक वृद्धि होने वाली है।
तो हम बाहरी
साथ ही आपके करियर और व्यवसाय में बड़ा मुनाफा होने वाला है।
उद्देश्य बाह्य होता है, छिपाना ही
नंबर सत्रह, दही या दूध सुबह उठते ही।
छिपाना
सर्वप्रथम दही या दूध का दिखाई दे जाना भी अच्छी तकदीर का इशारा होता है।
सानिध्य मिले पावन धाम में भी छिपाना
इससे यह पता चलता है कि आपके ऊपर से कोई बड़ी घटना टालने वाली है।
अगर है तो दृष्टि से पहचान लो कि महापुरुषों कृपा समझावे, नहीं उनको
नंबर अठारह, कछुआ। कछुआ अच्छे भाग्य का प्रतीक होता है।
बोले जो
इसका दिखाई दे जाना कोई ना कोई अच्छी खबर जरूर लता है।
नाम राधा नाम बिना।
साथ ही कछुए का दिखाई देने से आपके घर में सुख समृद्धि का वास हो जाता है।
मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को प्लीज़ क्लिक कर देना ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। Thank you everyone, thanks for watching.